शुक्र से रिलेटेड चीजों की वजह से लांछन लग सकते हैं कि भाई आपका कोई स्कैंडल पकड़ा गया, आपका कुछ हो गया, या फिर आपका कोई मनी मॉनेटरी रिलेटेड चीजें हो गई। वीनस है, वीनस कौन है? So there is a natural connection between these two in the 12th house. Sun 12th house, Scorpio, Mars, everything is telling you, ठीक है। सो जुपिटर 9th house का मालिक होता है, तो कहीं ना कहीं फादर को कष्ट हो रहा है, फादर को कुछ तो इश्यू हो रहा है, क्योंकि ये चीज हम सन से भी कंफर्म करना चाहेंगे। सन भी 12th house में गया, ये अभी हम तो राशि में गए नहीं, लेकिन हमको ये बता रहा है, हाउस चार्ट बता रहा है, बस ये सब सारी चीजें हाउस चार्ट बता रहा है कि भाई जुपिटर तुम्हारा अष्टम में है, जुपिटर नेचुरली 9वें घर का मालिक होता है, वो अष्टम में गया तो फादर को कुछ ना कुछ इश्यू हो सकता है। राहु लगन पे है तो father will be a prominent person but can have some like ना मिस्चीवियस थिंग हैपनिंग, कुछ वहां पे अटपटा है। एंड सन भी 12th house में है। हमें तीन तीन चीजें कंफर्मेटरी मिल गई यहाँ पे। यहाँ पे तो हमें पक्का पता है कि भाई चार्ट में कुछ तो फादर के रिलेटेड में अभी गड़बड़ है, ठीक है। 9th house का मालिक होकर के बैठा है, 12th house का मालिक होकर के भी बैठा हुआ है, ठीक है, would be possible. Now Saturn 10th house में, अब सैटर्न वहीं का मालिक है, वहीं बैठा है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये तो श्योर है कि भाई प्रोफेशन अच्छा कर देगा, ठीक है, वहीं का मालिक है, अपना प्रोफेशन जैसा भी हो इसको रोजी रोटी का कमी नहीं होगा, ठीक है, प्रोफेशन मेंटेन रखेगा, प्रोफेशनल स्टेबिलिटी ला करके देगा, ठीक है, चीजों को बैलेंस करके रखेगा। But it could be also कि भाई बड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। प्रोफेशन ऐसा ना जिसमें बड़ी संघर्ष है, चीजें बहुत आसानी से नहीं देता है सैटर्न, और जितनी उम्र बढ़ती जाएगी उतना प्रोफेशन निखरता चला जाएगा। मतलब starting of the age profession will be very difficult, issues होंगे, प्रोफेशन मिलेगा नहीं या होगा नहीं, या फिर होगा भी तो बहुत चीजें ऐसी है जिसमें बहुत ज्यादा मगजमारी है, समझ रहे हो। And then slowly the age goes on, Saturn will start giving the results. Now we go to the house of 11th house, ठीक है। अब 11th house में देखते हैं। अब 11th house is our धन भाव, इसके दो मालिक हैं, सैटर्न एंड राहु। सैटर्न हमने देखा, सैटर्न अब क्योंकि सैटर्न इससे 12th में है ना, तो हमें इसको नहीं लेना चाहिए सच पूछो तो, क्योंकि Saturn is not well placed to this position. So we should be looking at Rahu as well. Now Rahu को थोड़ा प्रोमिनेंस मिल रहा है, मतलब दोनों को देखना चाहिए, बट राहु को प्रोमिनेंस मिल रहा है यहाँ पे। राहु कहाँ बैठा है? राहु बैठा है 11th house में, मतलब वहां से 11th placed है। Now this means what? This means कि भैया ये बंदा is very like ना फाइनेंशियली ओरिएंटेड एज वेल, पैसों के संबंध में बड़ा इसका वो है, ठीक है, is number one focus. Remember Aries में बताया था कि एरीज में जो प्लैनेट बैठ रहा है नंबर 1 फोकस हो जाएगा। सो कहीं ना कहीं भैया मार्स सेकेंड हाउस में और 11th house का लॉर्ड होकर के राहु लगन पे बैठा है, पैसा तो बड़ा मुद्दा है, पैसा तो मुद्दा है, ठीक है। अब एक और काम कर लेते हैं, हमने 11th house में अभी ज्यादा सीखा नहीं है, लेकिन एक बात तो ये भी श्योर है कि जो फर्स्ट हाउस में जब राहु गया है मरकरी के साथ में, so it will also Rahu Mercury का combination, what will happen is कि मैंने तो बताया था whichever planet sits with Rahu will blow up, blow up, उसका अंदर एक्सट्रीमली क्वालिटीज हो जाएंगी। तो now Mercury sitting, so now definitely tells me either his sibling और his speech और वोकल और कम्युनिकेशन रिलेटेड थिंग का एक बड़ा मेजर राहु के इम्पैक्ट है, ठीक है। हमें ये सब चीजें पता चल रही हैं। Now we see sun in the 12th house. अब सन इन 12th house है तो इमेज का इश्यू दे सकता है। It can be कि इमेज लॉस हो जाए, ठीक है, बार बार कोई प्रकार की बेइज्जती भी हो सकती है, है ना, कोई प्रकार का लांछन भी लग सकता है, 12th house का सन है, ठीक है। एंड वीनस के साथ में, so now this could be कि because of either money और because of wife this could be coming, लेकिन ना शुक्र से रिलेटेड चीजों की वजह से लांछन लग सकते हैं कि भाई आपका कोई स्कैंडल पकड़ा गया, आपका कुछ हो गया, या फिर आपका कोई मनी मॉनेटरी रिलेटेड चीजें हो गई, ठीक है, फाइनेंशियल चीजों की वजह से आपको लॉस हो गया। लेकिन जो भी लॉस होगा उससे सीधा इंपैक्ट कहाँ जाएगा, लगन पे, मतलब सन पे। And at the same time we have got fifth lord with Venus. Fifth lord Venus होने से मतलब गर्ल चाइल्ड देगा ऑब्वियसली, ठीक है, बच्चे फॉरेन चले जाएंगे, ऐसा भी कॉम्बिनेशन बना के दिया है, ठीक है। Now Venus और ये सब
सर इनको भी फेम फॉरेन लैंड में मिल सकता है, मतलब like fifth house, fifth sun 12th में है ना, अगर मतलब fame in foreign land.
fame foreign lands में भी मिल सकता है, बिल्कुल correct correct, fame in foreign lands भी मिल सकता है, ठीक है। और वीनस है, वीनस कौन है? So there is a natural connection between these two in the 12th house. ये किसने नोटिस नहीं किया? Nobody is noticing this. There is a natural connection sun Venus. But अभी हम लोग क्योंकि हाउस वाइज देख रहे हैं तो इसलिए नहीं नोटिस किया तो कोई बात नहीं, ठीक है। ये इतने पॉइंट्स हमें तो सिर्फ लगन को छोड़ दो, राशि छोड़ दो, सिर्फ हाउसेस देख के एनर्जी का लेवल का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको कि भैया ये एक तो बहुत शक्तिशाली है, बलशाली है, इसलिए ये मर्क्यूरियल काम नहीं कर सकता। अच्छा, अब चलो दूसरे चरण पे। दूसरे चरण में हमने उसके चार्ट पे आना है। 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। Again start putting the planets.
कौन बताएगा?
तो moon Mars second house.
What was the first, नहीं नहीं, what was the first technique I ever taught you? ऐसी कौन सी टेक्निक थी जो मैंने सबसे पहले सिखाई थी?
Aries की
एरीज में क्या?
बॉडी जो है वो एरीज है, और फर्स्ट हाउस में जो प्लैनेट बैठा है वो बॉडी को और फादर की काफी क्वालिटी
हाँ, फादर को, फादर और फादर के स्टेटस से रिलेटेड चीजें, मतलब वो पहला हाउस ना फादर के बारे में चीजें बताएगा।
फादर के स्टेटस को भी दिख।
है।
नोबडी यूजिंग that, कोई बात नहीं, मत यूज करो, मेरा क्या जाता है। मेरा काम था पढ़ाना भाई, मैं और तुमको प्रूव करूंगा हर जगह मैं पढ़ा पढ़ा के कि देखो मैंने पढ़ाया था, तुमने इस्तेमाल नहीं किया। मेरा तो अब काम लाइक ना जिल्लत देने का हो गया है। ठीक है, फर्स्ट नंबर भूल जाओ, अब प्लैनेट हमने देख रखा है, भूल जाओ प्लैनेट्स। भैया 8 नंबर लिखा है पिता के भाव पे पहले पहले तुमको मुंह खोलते ही पहले बोला अरे भैया कुछ इश्यू है फादर को, सन 12th house, जो जुपिटर 9th Lord होकर के ओरिजिनली जो हमने एक स्टैब्लिश किया था एनर्जी के लेवल पे, भैया पिताजी का कुछ तो गड़बड़ है, समथिंग हैपेंड टू फादर यार। और तुमको दूसरे क्लास में जहां पे मैं टॉरस पढ़ाया था वहां पे तुमको बताया था कि मार्स अगर सेकंड हाउस हो तो पिता को कष्ट देता है। दैया रे दैया कितना पढ़ाया रे, बोला था मार्स सेकंड हाउस में होगा तो पिता को कष्ट देता है, हेल्थ इश्यूज देगा। यहां से 6th house में मार्स, मत याद रखो तो नहीं आएंगी प्रेडिक्शन। यही करोगे, very speech oriented, very good looking, यही सब बातें बताना तुम क्लाइंट को। क्लाइंट कहेगा कि मेरे पैसे बर्बाद, टाइम बर्बाद, सब यही सब। ठीक है, तो भैया sun 12th house, Scorpio, Mars, everything is telling you कुछ तो पिता के साथ खराब हुआ है। हाँ, his father was assassinated, murder हुआ उनके पिता। That is the theme that is coming, that is where Scorpio kicks in. ये प्रेडिक्शन का पहला चरण, first stage to talk start with, ठीक है। Then we have Family traumatic, dad killed in accident, पहला प्रेडिक्शन यही था, डैड किल्ड इन एक्सीडेंट में इनका डेथ हुआ, not assassinated, it was an accident, ठीक है, road accident. So that is where your Rahu comes into picture, ठीक है, क्योंकि सेकेंड हाउस में मार्स है एंड मून भी है, ठीक है। सो we had like ना, अब डैड के after going through dad's thing there was struggle regarding financial. Before that it was good family, उससे पहले पहले सब चीजें बढ़िया थी। सेकेंड हाउस को जुपिटर देखता है, so that is where his like ना मनी और उसके रिगार्डिंग में चीजें कहीं ना कहीं बैलेंस बना के रखा, लेकिन खराब किया तो जरूर था, ठीक है। Then what else, पहला तो इसको जो प्रोफेशन रहा, अब एरीज का राहु था, ठीक है, एरीज का राहु था, so obviously power, position, all those things will be like ना coming into picture. Also Saturn is sitting in the sign of Leo. Sun Saturn का combination has given him government job, government employee, like ना मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर। तो जो वो पॉइंट था ना जो अमित जी बोले थे कि विदेश में फेम मिलेगा, ministry of foreign affairs, that's so simple and so beautiful, right? कि सारा जो सरकारी काम है इनका 10th Lord जुड़ा हुआ था, ये चीज साइंस से पता चलती है। 12th house में हमें पता चलता था कि ही सन is 12th house, विदेश से फेम मिलेगा, लेकिन हमें जैसे साइन बैठाया हमें पता चल गया भाई ये काम ऐसा है कि जो 12th house से रिलेटेड है,
सर और लिब्रा डिप्लोमेसी है तो वहाँ डिप्लोमेसी के लिए।
डिप्लोमेसी है, Correct correct.
हाँ।
But ये एक्चुअली प्रोफेशन जो है ना काफी बाद का प्रोफेशन है। He was also पहले, उससे पहले भी उसमें प्रोफेशन रहा है।
hmm. सर कुछ फाइनेंस, मतलब इसका जुपिटर एट्थ में है तो कुछ लीगल टैक्सेस, मतलब टैक्सेशन या फाइनेंस से रिलेटेड भी स्किल देगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अरे स्किल नहीं देगा, घपला देगा।
घपला तो हाँ, मतलब स्किल है तभी तो घपला है ना। <laughs> कोशिश ज्यादा कर रहा है वहाँ।
हाँ।